हेलो दोस्तों, टारगेट विद लक्ष्य की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो p block के तत्व के इस लेक्चर में आज आप पढ़ेंगे सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में। याद रखिएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र होता है H two S O four, इसे बोलते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल। ये आप लोग याद रखेंगे। तो सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की जो है दो औद्योगिक विधियां हैं, जिसमें एक है लेड कक्ष विधि और दूसरी होती है संपर्क विधि। यहाँ पर याद रखिएगा जो ये विधि दी गई है लेड कक्ष विधि, इससे हम लोग सीस कक्ष विधि भी बोलते हैं। याद रखिएगा लेड कक्ष विधि या फिर इसे बोला जाता है यहाँ पर सीस कक्ष विधि, सीस कक्ष विधि। तो ये दोनों याद रखिएगा, लेड कक्ष या फिर इसे बोलते हैं सीस कक्ष विधि। इसके अलावा दूसरी विधि है यहाँ पर संपर्क विधि। तो आज हम लोग इस लेक्चर में जो पढ़ेंगे वो इस विधि को पढ़ेंगे, यानी कि लेड कक्ष विधि द्वारा जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण किस प्रकार से किया जाता है। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर वही यहाँ पर दिया गया है कि लेड कक्ष विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसका सिद्धांत याद रखना है। इसी सिद्धांत की सहायता से जो आप इसका समीकरण लिख सकते हैं। तो इसका सिद्धांत ध्यान दीजिए, इसमें दिया गया है कि सल्फर या आयरन पायराइट, ध्यान दीजिए सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं या फिर इसके स्थान पर आप आयरन पायराइट का प्रयोग कर सकते हैं। तो वही यहाँ पर बताया गया कि सल्फर या आयरन पायराइट के वायु द्वारा ऑक्सीकरण से SO2 gas यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है प्राप्त कर लेते हैं और प्राप्त SO2 का जो है NO उत्प्रेरक, याद रखिएगा उत्प्रेरक यहाँ पर जो दिया गया है NO, इसे बोलते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड। तो याद रखिएगा यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त हुई है उसे जो है हम लोग नाइट्रिक ऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो है वायु द्वारा ऑक्सीकरण करने पर जो है सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त होता है। तो अब ध्यान दीजिए समीकरण किस प्रकार लिखेंगे। जैसे कि सबसे पहले बताया गया था सल्फर या फिर आयरन पायराइट। अगर आप सल्फर का प्रयोग करते हैं तो सल्फर का सूत्र होता है यस। तो इसमें बताया गया था सल्फर जो है कि वायु ऑक्सीकरण, ध्यान दीजिए यहाँ पर बताया गया था कि वायु द्वारा ऑक्सीकरण से, तो यहाँ पर जो सल्फर है इसका हम लोग वायु द्वारा ऑक्सीकरण कराएंगे तो प्लस ओ टू। तो जब वायु द्वारा इसका ऑक्सीकरण कराते हैं यानी कि यहाँ पर इसे हम लोग गर्म करते हैं तो गर्म करने पर इसमें सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि SO2 gas प्राप्त कर लेते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जैसे कि सल्फर का प्रयोग किया गया है, इसके स्थान पर आप आयरन पायराइट का प्रयोग भी कर सकते थे। जैसे कि ध्यान दीजिए आयरन पायराइट इसका सूत्र होता है Fe2। अब इसका जब ऑक्सीकरण यहाँ पर हम लोग कराएंगे तो प्लस ओ टू, तो इसका ऑक्सीकरण कराएंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें बनेगा यहाँ पर Fe2O3 और इसके अलावा इसमें भी जो है SO2 gas प्राप्त होगी, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आयरन पायराइट का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इस समीकरण को यहाँ पर आपको संतुलित करना होगा। संतुलित करने के लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोग लगाएंगे फोर। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आयरन हो गए फोर, यहाँ पर आयरन दो दिए गए तो दो यहाँ पर भी लग जाएगा, तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, चार आयरन यहाँ पर हो गए, चार यहाँ पर हो गए। अब इसके बाद ध्यान दीजिए ऑक्सीजन में यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर दिए गए हैं दो तिहाई छः और दो आठ, यहाँ पर सल्फर ध्यान दीजिए कितने हो गए चार दूनी आठ और यहाँ पर एक है, तो इसको बराबर करने के लिए आठ कर दीजिए तो सल्फर यहाँ पर भी आठ हो गए। अब ऑक्सीजन ध्यान दीजिए आठ दूनी सोलह और तीन दूनी छः यानी कि सोलह छः बाईस, और यहाँ पर ऑक्सीजन ध्यान दीजिए कितने दिए गए दो, तो यहाँ पर ग्यारह से गुणा कर दीजिए तो ग्यारह दूनी बाईस। तो इस प्रकार आप इसे यहाँ पर संतुलित करेंगे। तो ये तो यहाँ पर बन गई है एस ओ टू गैस। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्या बताया गया था कि एस ओ टू का जो है एनओ उत्प्रेरक यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो है वायु द्वारा ऑक्सीकरण करने पर सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जो एस ओ टू प्राप्त हुआ है यानी कि एस ओ टू, इसका जो है हम लोग यहाँ पर एनओ उत्प्रेरक की उपस्थिति में वायु द्वारा ऑक्सीकरण करेंगे तो plus O two plus H two O. तो जब यहाँ पर हम लोग इसका नाइट्रिक ऑक्साइड उत्प्रेरक के उपस्थित में ऑक्सीकरण करते हैं तो यहाँ पर बनता है H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त होता है। अगर इसको यहाँ पर हम लोग संतुलित करते हैं तो संतुलित करने के लिए अब इसमें ध्यान दीजिए, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए हाइड्रोजन दो हैं, यहाँ पर भी हाइड्रोजन दो हैं, लेकिन ऑक्सीजन ध्यान दीजिए यहाँ पर दो, दो चार, एक पाँच दिए गए हैं और यहाँ पर कितने ऑक्सीजन हैं चार। तो अब ध्यान दीजिए इससे बराबर करने के लिए पहले यहाँ पर टू, इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर टू करेंगे तो अब ऑक्सीजन ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएंगे दो दूनी चार, दो छः और दो आठ ऑक्सीजन हो गए। यहाँ पर ऑक्सीजन बराबर करने के लिए अब इसमें ध्यान दीजिए टू कर दीजिए तो दो चौको आठ ऑक्सीजन बराबर हो गए, बाकी इसी प्रकार से यहाँ पर सारे संतुलित हो गए। तो अब यही आपको यहाँ पर थ्योरी में बताया गया था कि सल्फर या फिर हम लोग आयरन पायराइट के वायु द्वारा जो है ऑक्सीकरण से प्राप्त करते हैं एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस। इसके बाद जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है यहाँ पर एस ओ टू, उसको जो है हम लोग एनओ उत्प्रेरक यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो है वायु द्वारा ऑक्सीकरण करने पर सल्फ्यूरिक अम्ल प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसके समीकरण हो जाएंगे। अब इसके बाद बनाने की विधि ध्यान देना है, तो बनाने की विधि से पहले आप इसका पूरा फिगर समझ लीजिए तो आपको विधि लिखने में कोई समस्या नहीं होगी। तो अब ध्यान दीजिए ये यहाँ पर जो है इसका फिगर बनाया गया है। अब इसमें फिगर में ध्यान दीजिए यहाँ पर कौन सी चीज़ क्या है पहले आप ये समझ लीजिए। सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें यहाँ पर ये दो भाग दिए गए हैं, एक होता है पायराइट बर्नर, याद रखिएगा इससे हम लोग बोलते हैं पायराइट बर्नर। इस प्रकार से ये हो गया आपका पायराइट बर्नर। इसके अलावा ध्यान दीजिए ये दूसरा दिया गया है, इससे यहाँ पर याद रखिएगा इससे बोलते हैं नाइटर पात्र, नाइटर पात्र। ध्यान दीजिए यहाँ पर ये पायराइट बर्नर है, ये नाइटर पात्र है, इसी में यहाँ पर जो है बीच में एक धूल कक्ष भी होता है, लेकिन धूल कक्ष यहाँ पर जो है चित्र में इसमें नहीं दिखाया गया, ये आप लोग याद रखिएगा। पायराइट बर्नर, इसके अलावा इसमें होता है धूल कक्ष, फिर यहाँ पर ये हो गया नाइटर पात्र। इसके बाद ध्यान दीजिए ये यहाँ पर इसमें अब ध्यान दीजिए इससे हम लोग बोलते हैं ग्लोवर टावर, इससे बोला जाता है ग्लोवर टावर इस प्रकार से। इसके अलावा ध्यान दीजिए इससे बोलते हैं लेड चैम्बर, लेड चैम्बर ये भी होता है आपका लेड चैम्बर, ये हो जाएंगे। इसके अलावा ये यहाँ पर कूलर या फिर इसे बोल सकते हैं आप शीतलक, कूलर बोल सकते हैं या फिर शीतलक बोल सकते हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ से हम लोग इसमें भाप प्रवाहित करते हैं। और इसके अलावा ध्यान दीजिए ये जो यहाँ पर बना है इसे बोलते हैं गेलुसाक टावर, इसे बोला जाता है गेलुसाक टावर, ये हो जाएगा। अब इसमें यहाँ पर जो है ऊपर शेष बची हुई गैसें इकट्ठा होती हैं, तो यहाँ पर आप बता सकते हैं शेष बची हुई गैसें, ये हो जाएगा। इसके अलावा आप ध्यान दीजिए इस प्रकार से यहाँ पर ये इसका फिगर जो है तैयार होगा। अब ध्यान दीजिए सबसे पहले इसमें आपको विधि किस प्रकार से लिखनी है और ये किस प्रकार से जो है कार्य करता है। तो अब ध्यान दीजिए इसमें सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें दिया गया है पायराइट बर्नर, तो इसी में याद रखिएगा इसमें आप बता सकते हैं इसमें जो है सल्फर या फिर आयरन पायराइट को जो है हम लोग वायु में जलाकर SO2 gas प्राप्त करते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर जो पायराइट बर्नर होता है इसी बर्नर में हम लोग सल्फर या फिर बोल सकते हैं आप आयरन पायराइट को जो है हम लोग वायु में जलाकर सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि SO2 gas प्राप्त करते हैं। और इसमें आपको भी यहाँ पर बताया गया कि इसमें धूल कक्ष भी होता है जिसे कि चित्र में यहाँ पर दिखाया नहीं गया है। तो यहाँ पर सल्फर और इसके अलावा वायु की क्रिया से जब SO2 gas बन जाती है तो यहाँ पर आप बताएंगे कि SO2 यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड, इसके अलावा ऑक्सीजन यानी कि वायु के मिश्रण को जो हम लोग यहाँ पर धूल कक्ष में प्रवाहित करते हैं, जिसमें धूल के कण जो है भारी होकर जो है कक्ष के तली में बैठ जाते हैं। ये क्रिया यहाँ पर धूल कक्ष में होगी। और इसके बाद ध्यान दीजिए जो ये दिया गया है नाइटर पात्र, इसमें याद रखिएगा यहाँ पर SO2, इसके अलावा वायु यानी कि आप बताएंगे इसमें SO2 तथा वायु जो है नाइट्रोजन के ऑक्साइडों से मिश्रित हो जाती है। यहाँ पर आप बताएंगे इसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं प्लस। तो आप इसमें बताएंगे कि नाइटर पात्र में जो है SO2 तथा वायु जो है वो नाइट्रोजन के ऑक्साइडों से मिश्रित हो जाती है इस प्रकार से। इसके बाद ध्यान दीजिए ग्लोवर टावर, इसमें याद रखिएगा यहाँ पर आप बताएंगे कि जो नाइटर पात्र था यानी कि नाइटर पात्र से जो गैसीय मिश्रण है उससे हम लोग जो है ग्लोवर टावर में निचले सिरे में प्रवेश कराते हैं। जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें निचले सिरे में जो है प्रवेश कराया जाता है और जो इसमें गर्म गैसें हैं वो ऊपर की ओर उठती हैं और टावर में जो है ऊपर से नीचे की ओर जो है इसमें तनु अम्ल, याद रखिएगा तनु अम्ल जो होता है लगभग पैंसठ प्रतिशत तक H two S O four यहाँ पर। और इसके अलावा बताएंगे नाइट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल जो है यहाँ पर प्रभावित होता है, इसका आपको समीकरण भी यहाँ पर दिखाना है। तो याद रखिएगा गर्म गैसें जो है ऊपर की ओर उठती हैं और टावर में जो है ऊपर से नीचे की ओर यहाँ पर तनु अम्ल यानी कि पैंसठ प्रतिशत H two S O four, इसके अलावा नाइट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल जो है प्रभावित होता है। इसका समीकरण अभी आपको यहाँ पर लिखना भी है। और इस प्रकार जो है टावर में ऊपर से नीचे की ओर प्रभावित होने वाला जो अम्ल होता है वो यहाँ पर अस्सी प्रतिशत तक सांद्रित हो जाता है। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, इसमें जो अस्सी प्रतिशत तक अम्ल जो है वो सांद्रित हो जाता है और यहाँ कुछ सल्फर डाइऑक्साइड जो है आंशिक रूप से सल्फ्यूरिक अम्ल में परिवर्तित हो जाती है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर लेड चैम्बर यानी कि लेड कक्ष, इस कक्ष में जो है एस ओ टू का जो है एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण हो जाता है। याद रखिएगा इस चैम्बर में यानी कि जो लेड चैम्बर दिया गया है इसमें जो एस ओ टू होती है वो एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण हो जाता है। इसके अलावा जो एस ओ थ्री होती है वो जल में घुलकर सल्फ्यूरिक अम्ल बनाती है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। और यहाँ पर आप बता सकते हैं कि बासठ से सत्तर प्रतिशत तक तनु H two S O four इस प्रकार से। और यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आप याद रखिएगा लेड कक्ष में जो है एस ओ टू का जो है एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण होता है। इसके अलावा जो है यहाँ पर एस ओ थ्री जो है वो जल में घुलकर सल्फ्यूरिक अम्ल बनाती है और इसके बाद जो है कक्षों में निर्मित सल्फ्यूरिक अम्ल को जो है ग्राही में एकत्रित कर लिया जाता है। इसके बाद ध्यान दीजिए गेलुसाक टावर, इसमें आप बताएंगे कि जो लेड कक्ष थे यानी कि लेड कक्षों से बची हुई जो असंयुक्त गैस है जैसे कि वायु व नाइट्रोजन के ऑक्साइड को जो हम लोग गेलुसाक टावर में जो है भेजा जाता है। उसके बाद गेलुसाक टावर में जो है कोक भर दिया जाता है। इसमें क्या भरा जाता है, कोक, और उसमें जो है ग्लोवर टावर से प्राप्त जो सल्फ्यूरिक एसिड है ऊपर से टपकता है, यानी कि यहाँ से जो है इसमें से जो है सल्फ्यूरिक अम्ल जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप इसमें लिखना चाहे तो आप बता सकते हैं यहाँ पर अठहत्तर प्रतिशत तक H two S O four. इसमें आप बताएंगे कि जो ग्लोवर टावर से प्राप्त सल्फ्यूरिक अम्ल होता है वो ऊपर से जो है इसमें यहाँ पर टपकता है इस प्रकार से और टपकता रहता है। और इस टावर में जो है गैसों और इसके अलावा H two S O four की क्रिया से जो है नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। याद रखिएगा यहाँ पर, पर जो गैसें होती हैं इसके अलावा जो H two S O four प्रभावित होता है इन दोनों की क्रिया से जो है इसमें नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। इसका भी समीकरण आपको यहाँ पर लिखना है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो ये नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है इसे हम लोग ग्लोवर टावर में ले जाते हैं, जहाँ पर ये जल अपघटित होकर जो है H two S O four में बदल जाता है। इस प्रकार से यहाँ पर जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण होता है। तो वही ध्यान दीजिए इसमें सबसे पहले पायराइट बर्नर, इसमें जो हम लोग गंधक या फिर आयरन पायराइट को जो है वायु में जलाकर एस ओ टू प्राप्त की जाती है, यही आपको यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए दूसरा धूल कक्ष, इसमें आप बताएंगे सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू व ऑक्सीजन के मिश्रण को जो है धूल कक्ष में प्रवाहित करने पर धूल के कण भारी होकर जो है कक्ष की तली में बैठ जाते हैं। इसके बाद अब ध्यान दीजिए अगला यहाँ पर था नाइटर पात्र, इसमें जो है एस ओ टू तथा वायु जो है वो नाइट्रोजन के ऑक्साइडों से मिश्रित हो जाती है। इतना आपको बताना है। इसके बाद ध्यान दीजिए ग्लोवर टावर, इसमें आपको बताया गया था कि नाइटर पात्र में गैसीय मिश्रण को जो है ग्लोवर टावर में निचले सिरे से प्रवेश कराया जाता है। गर्म गैसें ऊपर की ओर उठती हैं। टावर में ऊपर से नीचे की ओर तनु अम्ल, जिसमें आपको तनु अम्ल बताया गया था पैंसठ प्रतिशत H two S O four तथा नाइट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल जो है प्रभावित होता है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर अगर आप इसकी क्रिया कराएंगे तो अब इसमें ध्यान दीजिए नाइट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि N O H S O four इतना होता है प्लस एच टू ओ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें यहाँ पर H two S O four plus N O और इसके अलावा प्लस एन ओ टू, इस प्रकार से यहाँ पर क्रिया होती है। अगर इसे संतुलित करेंगे तो यहाँ पर टू लगेगा और यहाँ पर टू लगेगा। इसके बाद ये समीकरण जो है यहाँ पर संतुलित हो जाएगी। बाकी अगर यहाँ पर समीकरण नहीं भी लिखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद ध्यान दीजिए आप, इसमें बताया गया कि इस प्रकार टावर में ऊपर से नीचे की ओर प्रवाहित होने वाला अम्ल जो है वो 80 प्रतिशत तक सांद्रित हो जाता है। यहाँ कुछ सल्फर डाइऑक्साइड आंशिक रूप से सल्फ्यूरिक अम्ल में परिवर्तित हो जाती है। इसके बाद ध्यान दीजिए लेड कक्ष, इसमें आपको बताया गया था कि इस कक्ष में एस ओ टू का एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण होता है तथा एस ओ थ्री जो है जल में घुलकर H two S O four अम्ल बनाती है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो एस ओ टू है, एस ओ टू, इसका जो है यहाँ पर एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण होता है। तो ये यहाँ पर हो जाएगा एस ओ थ्री, यानी कि यहाँ पर जो है इसका ऑक्सीकरण हो जाएगा। यहाँ पर आप बता सकते हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड की उपस्थिति में, नाइट्रोजन के ऑक्साइड की उपस्थिति में जो है यहाँ पर एस ओ टू का एस ओ थ्री में ऑक्सीकरण हो जाएगा। इसके अलावा जो यहाँ पर एस ओ थ्री होती है ये जो है यहाँ पर जल में घुलकर यानी कि प्लस एच टू ओ, तो ये जल में घुलकर जो है H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल बनाती है। इसके बाद जो कक्षों में निर्मित सल्फ्यूरिक अम्ल को जो है ग्राही में एकत्रित कर लिया जाता है। इसके बाद ध्यान दीजिए गेलुसाक टावर, इसमें ध्यान दीजिए आपको बताया गया था कि लेड कक्षों से बची हुई असंयुक्त गैसों, असंयुक्त गैसों में आप बता सकते हैं इसमें वायु व नाइट्रोजन के ऑक्साइड को जो है हम लोग गेलुसाक टावर में भेजा जाता है। उसके बाद गेलुसाक टावर में कोक भरा रहता है और उसमें ग्लोवर टावर से प्राप्त सल्फ्यूरिक एसिड ऊपर से टपकता रहता है। इस टावर में गैसों और H two S O four की क्रिया से नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इस टावर में जो है गैसों और सल्फ्यूरिक अम्ल की क्रिया से, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four, इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं यानी कि एन ओ, इसके अलावा होता है इसमें एन ओ टू। जब इनकी क्रिया होती है तो बनता है नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट यानी कि N O H S O four के अलावा प्लस एच टू ओ। इस प्रकार से यहाँ पर इसका समीकरण बता सकते हैं। अगर यहाँ पर आप इसे संतुलित करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर टू और यहाँ पर भी लग जाएगा टू। इस प्रकार से यहाँ पर आप इस समीकरण को संतुलित कर सकते हैं। यहाँ पर याद रखिएगा, इसके बारे में आप जानते हैं, ये यहाँ पर है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। ये यहाँ पर नाइट्रोजन के ऑक्साइड दिए गए हैं, तो यहाँ पर आप बता सकते हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड। इसके अलावा इसे हम लोग बोलते हैं नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट, याद रखिएगा नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट, वही यहाँ पर प्राप्त हुआ है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, इस प्रकार प्राप्त जो है यहाँ पर नाइट्रोसिल हाइड्रोजन सल्फेट को हम लोग ग्लोवर टावर में ले जाते हैं, जहाँ पर यह जो है जल अपघटित होकर एच टू एस ओ फोर में बदल जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग लेड कक्ष विधि द्वारा जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करते हैं। तो अब इसकी संपर्क विधि जो है वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।